गाइस अपने Data Structures के इस कोर्स में हम लोगों ने स्टैक को बहुत नज़दीकी से देखा और हम लोग अब यहाँ पर स्टैक को इम्प्लीमेंट करने वाले हैं C Language में। अपने कोड में, यानी कि विजुअल स्टूडियो कोड में चलेंगे और हम लोग यहाँ पर लिखेंगे किस तरह से स्टैक को बनाया जाता है इन कोड, ठीक है। तो हमने पिछले वीडियो में क्या देखा था, हमने कहा था कि एरे इंप्लीमेंटेशन स्टैक की की जा सकती है इस तरह का एक स्ट्रक्चर बना के। हमने ये वाला स्ट्रक्चर बनाना देखा था और हमने वहाँ पर बात की थी कि देखो भाई ऐसा है, हम लोग एक स्टैक बनाएंगे, उसमें एक साइज़ डिफाइन करेंगे, एक उसमें जो हमारा टॉप है जो कि इंडेक्स को स्टोर करेगा हमारे टॉप मोस्ट एलिमेंट की, वो रहेगा, और इंट स्टार ए आर आर एक इंट पॉइंटर है जिसकी सहायता से हम हीप में कुछ मेमोरी रिक्वेस्ट करेंगे। तो चलो आ जाओ एक काम करते हैं, जल्दी से एक नई फाइल बना लेते हैं। सबसे पहले तो अगर आपने playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको कर लेना ज़रूर से, बुकमार्क कर लेना और यहाँ क्लिक करके सेव कर लेना। अब मैं यहाँ पर जल्दी से चौबीसवां वीडियो का जो कोड है वो बना लेता हूँ। तो मैं twenty four underscore stack using array dot C बनाने वाला हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं सबसे पहले सी की बॉयलर प्लेट डाल दूंगा और यहाँ पर जो स्ट्रक्चर की मैंने बात की है वो मैं यहाँ पर बना लूँगा। तो स्ट्रक्ट स्टैक मैंने यहाँ पर बना लिया है और स्ट्रक्ट स्टैक के अंदर मैंने तीन चीज़ों की बात की थी। एक तो साइज़ की बात की थी, एक टॉप की बात की थी और एक पॉइंटर की बात की थी, इंट स्टार ए आर आर, ठीक है। और ये int star A R R जब मैं कह रहा हूँ तो ये वो पॉइंटर है जिसकी सहायता से मैं डायनामिकली मेमोरी एलोकेट करूँगा अपने इस एरे की, इस एरे के लिए जो कि मेरा ये स्टैक को होल्ड करेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक स्टैक को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आप लोगों को दिखाया था स्ट्रक्ट स्टैक स्टार, मैं इस तरह से लिख सकता हूँ और ये सारी वैल्यूज़ इस तरह से मैं कोड में अब लिख देता हूँ, ठीक है। तो मैं इसको छोटा कर दूँ अगर इस तरह से और यहाँ से देख के जल्दी जल्दी लिखूँ स्ट्रक्ट स्टैक एस और यहाँ पर S dot size is equal to eighty और यहाँ पर S dot top is equal to minus one. Minus one क्यों? माइनस वन हमारा डिनोट करता है कि आपकी जो स्टैक है वो खाली है, यानी कि टॉप मोस्ट एलिमेंट उसका इंडेक्स जीरो भी नहीं है, माइनस वन है। मैंने यहाँ पर आप लोगों को एरो को इस तरह से करके दिखाया था, मैंने कहा था कि यार एरो जब यहाँ पर है तो हम कह रहे हैं कि S dot top minus one है, इसका मतलब ये है कि कोई भी एलिमेंट स्टैक में नहीं है, ठीक है। और जैसे जैसे हम स्टैक में एलिमेंट्स भरते जाएंगे वैसे वैसे हम ये जो टॉप वैल्यू है जो कि इंडेक्स को स्टोर कर रही है उसको हम आगे बढ़ाते जाएंगे, ठीक है। सो यहाँ पर आ जाता हूँ वापस और एस डॉट टॉप को मैंने माइनस वन कर दिया है। S dot A R R क्या है मेरा, मैं यहाँ पर इंट स्टार और मैं क्योंकि मेलॉक यूज़ कर रहा हूँ मैं S T D L I B dot H को इंक्लूड करूँगा, S T D L I B dot H और यहाँ पर इंट स्टार मेलॉक और उसके बाद यहाँ पर मैं एस डॉट साइज़ और multiply by size of int, क्योंकि मैं इंट स्टोर कर रहा हूँ यहाँ पर। आप लोग देखो मैं यहाँ पर इंटीजर स्टोर कर रहा हूँ स्टैक में, इसलिए मैंने साइज़ ऑफ इंट लिखा है। अगर मैं कुछ और स्टोर कर रहा हूँ तो मैं वही लिखूंगा, उसका ही साइज़ लिखूंगा। जैसे मान लो एक कस्टम कोई दूसरा स्ट्रक्चर है, उनकी स्टैक बना रहा हूँ। जैसे आपने एरे ऑफ स्ट्रक्चर्स की आ, कहानी सुनी होगी, अगर आपने मेरा सी का पंद्रह घंटे वाला वीडियो देखा है नोट्स के साथ तो आपको बहुत अच्छी तरह से पता होगा एरे ऑफ स्ट्रक्चर्स भी होते हैं। उसी तरह यहाँ पर जैसे कि हमारे पास पहले एरे ऑफ इंटीजर्स होते थे, इंटीजर्स से एरे ऑफ स्ट्रक्चर्स की हमने बात की, उसी तरह जिस तरह स्टैक ऑफ इंटीजर्स की बात हो रही है उसी तरह स्टैक ऑफ एक कस्टम डेटा टाइप भी हो सकता है। लेकिन लर्निंग पर्पज़ के लिए हम स्टैक ऑफ इंटीजर्स ही पढ़ते हैं, क्योंकि इंटीजर जो है बहुत बड़े आराम से हम लोग उसको बना सकते हैं और आराम से हमारा काम जो है वो हो जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर थोड़ा सा वेरिएशन यहाँ पर करने वाला हूँ और आप लोग देखना क्या वेरिएशन वो होने वाला है। मैंने यहाँ पर एक बहुत ही सिंपल सी स्टैक बनाई। मैं अभी क्या करूँगा, इसे कॉपी करूँगा और इसे कमेंट आउट कर दूंगा और यहाँ पर देखो मैं क्या वेरिएशन करूँगा और क्यों करूँगा ये भी बताऊँगा मैं। ठीक है, अगर मैं एक स्टैक पॉइंटर बना लूँ, स्ट्रक्ट स्टैक स्टार एस बना लूँ अगर, तो आसानी पता है क्या होगी मुझे, मैं इस पॉइंटर को जो स्टैक पॉइंटर है इसको फंक्शंस को पास कर सकता हूँ और मैं कॉल बाय रेफरेंस बड़े आराम से कर सकता हूँ, स्ट्रक्चर को चेंज कर सकता हूँ। तो स्ट्रक्ट स्टैक स्टार एस अगर मैं कर दूँ यहाँ पर, तो क्योंकि एस अब एक पॉइंटर है, क्या ये कहना सही रहेगा? ये मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या ये कहना सही रहेगा? एस एरो साइज मैं कर दूँ अगर इसको, तो क्या ये कहना सही रहेगा? और यहाँ पे भी जहाँ डॉट साइज़ किया है वहाँ पर मैं एरो कर दूँ, मुझे टाइम स्टैम्प लगा के नीचे कमेंट में बताओ आप लोग क्या ये सही होगा, और अगर सही नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा, मुझे नीचे कमेंट करके आप लोग बताएं। सो जी हाँ, बिल्कुल ये सही होगा, क्योंकि जो एस है वो अब एक पॉइंटर है, पहले एस एक स्टैक थी और यहाँ पर स्ट्रक्ट स्टैक स्टार एस यहाँ पर मैंने लिखा तो स्ट्रक्चर का ये पॉइंटर बन गया, यानी कि जो स्टैक स्ट्रक्चर है उसका एक पॉइंटर बन गया। और यहाँ पर इसकी सहायता से मैंने क्या किया, जो इसकी सारी वैल्यूज़ थी एरो मैंने यूज़ करके, जो मेरा एरो ऑपरेटर है स्ट्रक्चर का उसको यूज़ करके मैंने इसके साइज़ को अस्सी सेट कर दिया, टॉप को माइनस वन सेट कर दिया। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब सिंपली ये हुआ कि मैंने एक ए आर आर इस साइज़ का बना लिया, ठीक है, अस्सी साइज़ का। मेरी वन नोट नोटबुक में मैंने कितने साइज़ का बनाया था, छः साइज़ का बनाया था, मैंने अस्सी का बना लिया और यहाँ पर मैंने टॉप को कर दिया माइनस वन। मैंने कह दिया कि भाई इसमें कोई एलिमेंट नहीं है तो इसलिए टॉप को माइनस वन कर दिया मैंने अपने इस कोड वाली स्टैक के लिए, ये, ये वाली स्टैक के लिए मैंने माइनस वन कर दिया क्योंकि कोई एलिमेंट ही नहीं डाला है अभी तक मैंने। और यहाँ पर S A R R is equal to ये मैं इस तरह से एक एरे मैंने रेडी कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पर आपके पास बहुत सारे ऑपरेशंस हो सकते हैं स्टैक में, जैसे कि आप एक स्टैक के एलिमेंट्स को प्रिंट करना चाह सकते हो, आप एक स्टैक के अंदर एलिमेंट को सबसे प्राइमरी बेसिक दो ऑपरेशन जो है पुश और पॉप, ठीक है, जिनकी बात बहुत ज़्यादा की जाती है। पुश ऑपरेशन है, एक पॉप ऑपरेशन है कि स्टैक के अंदर एक एलिमेंट को डाल देना और स्टैक के अंदर से एक एलिमेंट को निकाल लेना। लेकिन उससे भी पहले, जिससे पहले हम पुश करें या पॉप करें, मैं आप लोगों से एक सवाल पूछना चाहता हूँ। और मेरा सवाल ये है कि आप लोग मुझे ज़रा एक बात बताओ, जो पुश और पॉप है क्या इनकी कोई कंडीशन है? मेरे कहने का मतलब यहाँ पर ये है कि क्या मैं पुश कर सकता हूँ अगर स्टैक फुल है, या मैं क्या पॉप कर सकता हूँ अगर स्टैक खाली है। जैसे कि अगर मैं इस स्टैक की बात करूँ जो कि मैंने बनाई है, ये खाली स्टैक है, इसके अंदर कोई एलिमेंट नहीं है, तो मैं इसमें पॉप ऑपरेशन परफॉर्म नहीं कर सकता क्योंकि इसमें कोई एलिमेंट ही नहीं है यार। अगर मैं खाली डब्बा आपको दे दूँ और बोलूँ कि भाई बिस्किट खा लो, तो आप तो ये कहोगे ना ये कैसा मजाक है। अगर मैं खाली बिस्किट का पैकेट आपके सामने लेकर आऊँ और कहूँ कि भाई ज़रा बिस्किट खा लो, तो आप क्या कहोगे? आप कहोगे यार ये, ये कोई मजाक है? हाँ, होता है ना ये कभी-कभी मजाक मजाक में कहते हैं स्कूल में बच्चे सब कुछ चॉकलेट वॉकलेट खा के खाली पैकेट देते हैं, कहते हैं लो भाई गिफ्ट है तुम्हारे लिए। तो उसमें जो है सामने वाला फिर चिढ़ जाता है गंदी तरह, कहता है कि यार ये कोई मजाक है, अब तो हम बड़े हो चुके हैं, कैसे मजाक कर रहे हो तुम। तो उसी तरह से स्टैक भी आपको दिक्कत देगी अगर आपने चेक नहीं किया आ, कि आप निकालने से पहले एलिमेंट ये चेक करें कि आपकी स्टैक खाली है कि नहीं है, या फिर डालने से पहले आपको ये चेक करना पड़ेगा कि आपकी स्टैक फुल है या नहीं है। तो यहाँ पर मैं जल्दी से क्या करूँगा, डिस्कस करूँगा कंडीशन एक स्टैक के खाली या फुल होने की, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर एक, एक फंक्शन लिखूँ इज एम्प्टी और ये ले स्ट्रक्ट स्टार एस, या फिर मैं एक काम करूँगा, मैं पी टी आर करूँगा क्योंकि ये एक पॉइंटर ले रही है, ठीक है। कुछ भी कर सकते हो आप, आप ये इंटीजर रिटर्न करेगा ये जो फंक्शन है, और ये एक स्टैक का पॉइंटर लेगा और चेक करेगा कि क्या ये स्टैक खाली है कि नहीं है। सिमिलरली एक और फंक्शन हो सकता है जो कि चेक करे कि क्या ये स्टैक फुल है कि नहीं है। इसको मैं भी इंप्लीमेंट करता हूँ, एक मिनट आप दो मुझे, लेकिन सबसे पहले मैं इज़ एम्प्टी को इम्प्लीमेंट करना चाहता हूँ। जो इज़ एम्प्टी है वो क्या करेगा, इज़ एम्प्टी यहाँ पर, यहाँ पर मैं स्ट्रक्ट स्टैक स्टार लिखूँगा, ठीक है। इज़ एम्प्टी जो है हमारे पास यहाँ पर, इसमें क्या होगा कि हम चेक करेंगे कि क्या ये खाली है कि नहीं है। जब खाली होता है स्टैक तब उसके टॉप की वैल्यू क्या होती है, आप लोग मुझे बताओ। टॉप की वैल्यू माइनस वन होगी तो स्टैक खाली होगा। अगर टॉप की वैल्यू माइनस वन है तो स्टैक खाली होगा। अब एक बात यहाँ पर करना चाहता हूँ, यहाँ पर मेरी इंडेक्स जो है zero one two three four five, अब क्योंकि मेरा साइज़ अस्सी है तो अस्सी तक जाएगा, सेवेंटी नाइन तक जाएगा, to be specific zero to seventy nine जाएगा अस्सी का जो एरे है। लेकिन यहाँ पर ये हमेशा पॉजिटिव रहेंगी इसकी जो इंडिसेस हैं। तो आप ये भी लिख सकते हो कि भाई अगर जो टॉप की वैल्यू है वो लेस देन ज़ीरो है तो आपका जो स्टैक है वो एम्प्टी है। तो यहाँ पर मैं एक काम कर सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर, क्योंकि मैं, मेरा मॉडल जो है स्टैक का वो इस प्रकार से है कि टॉप की वैल्यू मैं माइनस वन ले रहा हूँ, अगर मेरी स्टैक खाली है तो मैं लिखूँगा if P T R top equal to equal to minus one, ठीक है, मैंने अगर ऐसे किया तो मैं रिटर्न वन कर दूंगा। वन का मतलब क्या है? रिटर्न वन का मतलब ट्रू, और मैं एल्स रिटर्न ज़ीरो कर दूंगा। अब मैं अपने फंक्शन को हमेशा इस तरह से लिखना प्रेफर करता हूँ कि यार मैं इफ़ भी लगा रहा हूँ और एल्स भी लगा रहा हूँ, क्योंकि रीडेबिलिटी बढ़ जाती है। और अगर आप सिर्फ यहाँ पर रिटर्न ज़ीरो लिख दें तब भी काम चल जाएगा, क्योंकि अगर ये इफ़ के अंदर नहीं घुसा तो ऑब्वियसली उसको रिटर्न ही करना है उसके बाद। लेकिन अगर आप इस तरह से लिखोगे तो जो बिगिनर्स होते हैं ना उनको समझ में आ जाता है। मुझे पता है अगर आप लोग एक सी के एडवांस यूज़र हैं तो आप लोग मुझसे ये कहोगे कि एल्स की ज़रूरत ही नहीं थी, मुझे कमेंट्स भी आते हैं इस तरह के, लेकिन मुझे सबको लेके आगे बढ़ना होता है, इसलिए मैं यहाँ पर ये यूज़ करता हूँ। अगर एल्स रिडंडेंट है भी तो वो रिडंडेंट नहीं है। क्यों नहीं है रिडंडेंट? क्योंकि वो मेरे उस बिगिनर भाई को समझाएगा जो कि अभी नया नया सी सीखा है, उसकी अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाएगा, क्योंकि ऑलरेडी उसके पास एक चैलेंज है, उसको स्टैक सीखना है। अब यहाँ पर अगर उसका ये फंक्शन वगैरह थोड़ा सा वीक है तो कोई बात नहीं यार, उसने अगर अभी नई नई सीखी है C Language, तो मैं इसलिए सिंटैक्स को थोड़ा क्लियर रखता हूँ, क्रिस्टल क्लियर, क्योंकि यहाँ पर हम C Language नहीं पढ़ रहे हैं, हम अब Data Structures पढ़ रहे हैं। तो इम्प्लीमेंटेशन जो है बहुत सही से आप लोगों को समझ में अगर नहीं आया तो काम बनेगा नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर struct stack star P T R, similarly is full में क्या होगा, इस फुल की कंडीशन आप लोग मुझे बताओ कि क्या वो कंडीशन होगी कि ये फुल हो जाए। मैंने, मैंने पूरा कॉपी कर दिया ऊपर से, क्योंकि एक कंडीशन है वो, वो क्या कंडीशन है कि स्टैक फुल हो जाए, समझने के लिए चलते हैं वन नोट में। यहाँ पर स्टैक जो है वो फुल कब होगी, जब टॉप की वैल्यू क्या होगी, टॉप की वैल्यू फाइव होगी तब स्टैक फुल हो जाएगी। फाइव क्या है, फाइव क्या है, फाइव है साइज माइनस वन, क्योंकि इंडेक्स जीरो से स्टार्ट हो रही है। फाइव क्या है, साइज माइनस वन। तो मैं अगर यहाँ पर लिख दूँ कुछ इस प्रकार से, बहुत ही सिंपल चीज़ है यार ये, देखो अगर मैं लिख दूं कि भाई पीटीआर का जो टॉप है वो अगर बराबर हो जाए पीटीआर के साइज माइनस वन के, तो स्टैक फुल है। स्टैक क्या है, स्टैक फुल है। तो यहाँ पर हम इन दोनों फंक्शन को वैलिडेट करेंगे एक बार, जब हम लोग बना लेंगे अपने आ, वो फंक्शंस जो जिनकी सहायता से हम लोग जो है स्टैक में पुश करेंगे, पॉप करेंगे। लेकिन अभी यहाँ पर मैं सिर्फ आ, एक फंक्शन लिखूंगा, check if stack is empty, और यहाँ पर मैं लिखूंगा इफ एस, मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, मैं लिखूंगा is empty function मैं यूज़ करना चाहता हूँ, is empty S, तब क्या हो जाए, मैं प्रिंट एफ करना चाहूँगा और मैं यहाँ पर कहूँगा दी स्टैक इज एम्प्टी, ठीक है। वरना क्या होगा, वरना मैं यहाँ पर कहूँगा कि भाई else the stack is not empty, ठीक है। तो the stack is not empty मैं कर दूंगा अगर कुछ इस तरह से ये एल्स में घुसता है। तो देखो स्टैक इज नॉट एम्प्टी, इसको रन करूँ तो स्टैक इज एम्प्टी आना चाहिए क्योंकि ये स्टैक मेरी एम्प्टी है। और आप लोग देखो दिस स्टैक इज एम्प्टी आ जाएगा। अगर मैंने यहाँ पर इसमें एक एलिमेंट पुश कर दिया मैनुअली, ठीक है। अगर मैंने एक एलिमेंट पुश कर दिया मैनुअली, कैसे करूँगा एलिमेंट पुश? मैं कहूँगा कि जो एस का ए आर आर है, एस का ए आर आर है, और मैं कहूँगा ज़ीरो इज़ इक्वल टू फाइव, और एस का जो टॉप है प्लस प्लस, मैंने एक तरह से पुश कर दिया इसमें, ठीक है। मैंने एस के टॉप को प्लस प्लस कर दिया, ए आर आर ज़ीरो को फोर कर दिया, यानी कि एक फोर पुश कर दिया इसमें। मैं सेवन पुश कर देता हूँ क्योंकि यहाँ पे डायग्राम में सेवन, कोई भी नंबर पुश कर सकते हो यार, इट डजेंट मैटर, कोई भी इंटीजर, ठीक है। अभी यहाँ पर स्टैक एम्प्टी नहीं आएगी, देख लो आप, स्टैक इज़ नॉट एम्प्टी, ठीक है। तो एक मैनुअली मैंने पुश किया एलिमेंट, और मैं यहाँ पर इस तरह से पुश नहीं करूँगा फ्यूचर में, मैंने बस आप लोगों को ये फंक्शन चेक करने के लिए दिखाया। तो ना ही तो स्टैक एम्प्टी है और स्टैक फुल भी नहीं आएगी अगर आप लोग यहाँ पर बना कर देखोगे, इस फंक्शन को रन करोगे। तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग एक काम करना है यार, देखो जिस तरह मैंने यहाँ पर मैनुअली पुश किया element A R R zero करके, आप A R R one two three करके, जैसे मैंने अस्सी यहाँ पर बनाया साइज़, आप एक काम करो इसको पूरा मॉडल कर लो zero one two three four five, आप छः साइज़ का एक एरे बनाओ, ठीक है। एक स्टैक बनाओ जिसकी साइज़ छः होगी और यहाँ पर एरे डायनामिकली बनाओ उसी हिसाब से उस साइज़ को यूज़ करके। और फाइनली आप क्या करो कि एक एक करके एलिमेंट पुश करो उसमें, जैसे कि सेवन एट ट्वेल्व थर्टीन कर लेना, एट कर लेना, नाइन कर लेना, ऐसे पुश करना और इज़ एम्प्टी और इज़ फुल फंक्शन को चेक करके मुझे कमेंट में बताओ कि सही है या गलत है। मुझे आप लोग कमेंट में बताओ कि सही है ये फंक्शंस या गलत है, क्या एक्चुअल में ये कंडीशन सही भी है कि नहीं है, ये मुझे आप लोग नीचे कमेंट में बताओ, ठीक है। तो सब लोगों को क्या करना है, ये आपका होमवर्क है, अगर आप करते हो मेरे साथ काम तो डेफिनेटली आपको रिजल्ट मिलेगा। लेकिन अगर आप सिर्फ वीडियोस को वॉच कर रहे हो, काम नहीं कर रहे हो, तो आप लोग जो है बेटर करने की अपॉर्चुनिटी को मिस आउट कर दोगे। इसलिए मैं चाहता हूँ इंटरेक्ट करो, आप नीचे कमेंट करो, और मैं चाहता हूँ कमेंट भर जाएँ इन आंसर से। मुझे बहुत अच्छा लगेगा ये सुनकर कि आप लोग एक्चुअल में जो मैं इंप्लीमेंट करवा रहा हूँ वो करके देख रहे हो, और ये सारे काम जो मैं वीडियो में बता रहा हूँ वो हो रहे हैं आपके द्वारा भी। मुझे बहुत अच्छी खुशी मिलेगी ये आप लोग करोगे तो। और ये playlist काफ़ी लोगों ने एक्सेस कर ली है, तो यार आपने बात मानी, थैंक यू. बहुत सारे लोगों ने एक्सेस करी है playlist, अगर आपने नहीं करी है तो कर लेना, क्योंकि अगर आपने playlist ही एक्सेस नहीं करी है तो कै-, कैसे आप लोग करोगे, आप मुझे बताओ यार। एक एक करके वीडियो देख रहे हो आप, अगर आपने playlist एक बार भी खोली नहीं है, देखी नहीं है क्या टॉपिक है, तो मुश्किल हो जाएगा ना। तो मैं कहूँगा आप एक बार कम से कम playlist खोल के टॉपिक तो देख लो, क्या क्या टॉपिक है यहाँ पर। मैंने सारे टॉपिक लिखे हुए हैं और उसके बाद सबके नोट्स बनाए हुए हैं, लिंक्स दिए हुए हैं सारे डिस्क्रिप्शन में। अगर साइट पे आप लोग जाओगे तो साइट पे सब कुछ पड़ा हुआ है, सारा सोर्स कोड, सारा का सारा आपका जो नोट्स हैं वो सब मैंने डाले हुए हैं। तो यहाँ पर अगर आप लोग आओगे इस तरह से और नोट्स को डाउनलोड करके पढ़ोगे तो काफ़ी फ़ायदा होगा आपको। सो विद दैट सेड, मैं कहूँगा आप लोग इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दो अगर आप लोग को अच्छा लग रहा है वीडियो, और अगर आप लोग चाहते हो डेटा स्ट्रक्चर के मैं वीडियोस जल्दी जल्दी बनाऊँ, बहुत लोग कह रहे हैं जल्दी जल्दी बना दो डेटा स्ट्रक्चर के वीडियोज़, तो पहली बात तो मैं जल्दी जल्दी तब तक नहीं बनाऊँगा जब तक क्वालिटी जो है वीडियो में नहीं आएगी, क्योंकि एक एक वीडियो में कुछ मेरी अपनी वो रहती है कि भाई मैं इतनी क्वालिटी देना चाहता हूँ अगर मुझे एक वीडियो को इस तरह से बनाना है कि भाई वो समझा दे तो मुझे वैसे ही बनाना है, मैं फास्ट करके कुछ नहीं करना चाहता। लेकिन उसके बाद भी मैं जो और प्रैक्टिस करा रहा हूँ चीज़ें, जैसे कि मैं अपने चैनल पर प्रैक्टिस भी कराता हूँ सी की साथ ही के साथ, अगर आप लोग देखते हो तो। तो अगर आप चाहते हो कि मैं दोनों Data Structures की डालूँ वीडियो तो शेयर करो यार डेटा स्ट्रक्चर की playlist. अगर डेटा स्ट्रक्चर की playlist पर बहुत सारे शेयर्स आए तो डेफिनेटली मैं ये कर दूंगा, आप लोगों की बात मैं मान लूँगा और आप लोगों को दो दो डेटा स्ट्रक्चर के वीडियो मिलेंगे, क्योंकि अगर आपने कहा तो क्यों नहीं यार, बिल्कुल मैं दूंगा आपको दो डेटा स्ट्रक्चर के वीडियोस दिन में। आप लोग बस इस playlist को शेयर करो, अगर आए शेयर ज़्यादा, इंस्टाग्राम पे काफ़ी लोग शेयर कर रहे हैं, दो तीन लोगों ने शेयर किया था पिछले तीन दिन में, तो काफ़ी अच्छा लगा यार। आप लोग शेयर करो यार थोड़ा ज़्यादा तादाद में, मुझे दिल से बहुत खुशी होगी। इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही यार, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.